दोस्तों जल्द ही टीवी इंडस्टी पर प्रसारित होने वाला सीरियल स्पाई बहु का प्रोमो तो आप सभी ने देखा ही होगा जहां इस सीरियल के प्रोमो में हमें अभिनेता सहबा रजिम देखने को मिल रहे हैं जहां इनका किर्दार काफे दल्चस्प और कूल है तब ही तो दश्रक इनके असकिरदार को बेहत पसंद कर रहे हैं जिसके चलते ही आज काफी जादा फेमस भी हो गए हैं और अपने करियर को भी पूरी तरह से चमका चुके हैं लेकिन अपने सक्सेस का क्रेडिट सिर्फ अपनी मेहनत और मशकत को ही नहीं देते बलकि इन है कि इनकी लािफ में तीन अभिनेत्रिया ऐसी रही है जो इनका support कर चुकी है और इनके लिए लगए भी साबित हो चुकी है जी हां तो आखिर कार वो कौन से हैं जो इनके लिए लग इस वीडियो के जरिये नमबर वन एकता कपूर सबसे पहले बात करते हैं अभिनेतरी एकता कपूर की जो की इंडियान टालिविजन प्रोड्यूसर और डारेक्टर दोनों ही है जो हर एक टालेंटेड स्टार को अपने सीरियल में काम दे कर उन्हें सक्सेस्फॉल बना देती है जिसमें एक नाम अभिनेता सहबान अजिम का भी आता है जिहां सहबान अजिम को एकता कपूर ने स्पाई बहुत सीरियल में काम दे कर उन्हें फेमस कर दिया है जो सिर्फ और सिरियल के प्रोमो से ही चारों तरफ चा गए है जिसके चलते हैं आज काफे ज़्यादा पॉपलर हो रहे है तब ही तो ये इनके लिए इगलाखी साबित हुई है अब बात करते हैं अभिनेती रिमशेक के जिन्होंने अभिनेता सहबान अजिम के साथ सीरियल तुछ से है राप्ता में काम किया था जहां इस सीरियल में इन दोनों के जोड़ी काफे फेमस हुई थी वहीं दर्शकों ने सहबान अजिम को रिमशेक के साथ काफे ज़्यादा पसंद भी किया था भले ही सहबान अजिम रिमशेक से पहले कई अभिनेत्रियों के साथ नजर आ चुके हैं लेकिन जितना दर्शकों ने इनके साथ प्यार दिया था शायद ही किसी और अभिनेत्री के साथ उन्हें इतना प्यार मिल पाता तभी तो ये इनके भी अपने लिए लग्की अभिनेत्री मानते हैं इस लिस्ट के तीसरे नमबर पर बात करते हैं अभिनेतरी जेनिफर विंगेट की जो की टीव इंडस्री की खुब सुरत अभिनेतरी होने के साथ साथ एक फेमस अभिनेतरी भी है बता दे अभिनेता सहवान अजीम सीरियल बेपनहा में इनके साथ काम कर चुके हैं तब ही तो ये इनके साथ काम करके खुब फेमस भी हुए आखिरकार होए भी क्यों ना जैनिफर विंगेट टीवी के सबसे मशूर अभिनेत्री जो माने जौती है तब ही तो इन्हों ने इस सीरियल में इनके साथ काम करके खूब सुर्ख्यां बटोरी थी और जैनिफर विंगेट इनके लिए लखे साबित हुई थी जिसके बाद इन इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसे ही तमाम खबरों को जाननी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें